यह जो आप गुफा देख रहे हो यहां पर महाराना परताब अपनी गुप्त मीटिंग्स किया करते से बैलोल भाग महाराना आ गया तो कता हलके में उसने लिया और महाराना परताब ने एक ही जटके में उसके सेर और उसके घोडे को अलग कर दिया है को दंब के जाना होगा कि ऐलो दोस्तों आज मैं आगया हूं हल दी घाटी के पास अप मेरे तके से लंगो के महाराना परताब की मुर्थी है और हम जाएंगे कि घोडे ने कहां से छलांग मरति हम उस तरफ भी जाएंगे और आप देख सकते हैं कि अहां पूरा प्रॉपर व्यूव कैसा है भी आप देख दिख सकते हैं कि मेरे पीछ कोई भी पहाड़ दिख रहे होंगे तो अब छा रहे हैं तो अब ही हम वह AH जा रहे हैं जहां से घोड़े ने चलांग मारे थी हल्दी घाटी में आके नहीं जैसे मेरे डॉंटे खड़े हो रहे मतलब कि जो होते हैं लूज बंस वही समझे ना मतलब कि बच्पन से पढ़ता आ रहा हूं कि हल्दी घाटी हल्दी घाटी हमारे इंडिया में इतने शूरू ही रहें जिनसे बाहर के लोग भी इंस्पायर हैं महाराना प्रताब से अभी सारा जंगल का एरिया आप दे सकते हो सारे आसपास काटेदार पेड़ पो धे हैं कि अग्या पूद के जाना होगा मेरे पीछे देश सकते हो कि खाई यह सारा एरिया और उधर पानी का अफ्सरों होता है यहां से अभी पानी चलता है वहां से छलांग मारती उनकी घोड़े ने और यह सारा जंगली एरिया तो अकेला हूं अभी तो जंगली जानार का खत्रा भी है पर आपके लिए आना पड़ता है अब सुन रहे हैं पानी के वास को आप जो मेरे पीछे देख रहे हो वहां से चेतक ने चलांग वारती जो महारा प्रतापा घोड़ा था इतनी उचाई से अभी भी आप देशेक्ति काफी गहरा है ठीक है और यहां से चलांग मारी थी और चलांग मारते मारते वह आगे तक गए और यह भी सारा जंगल ए रही है मैंने जैसी का वो दिखाया था आगे तक अभी भी आप पानी के बाद सुन पा रहे होंगे अब हम वहां जा रहे हैं जहां महाराना परताव गुफां में रहते थे और उसकी क्या स्टोरी मैं भी आपको बताता हूं पहले यहां से निकल ज आप मेरे पीछे देख रहे हैं यह है उनकी घोड़ी के समाथी जिसका नाम था चेतक जो चेतक की मित्ती हुई तो महाराना परताब को बहुत ही सद्मा लगा तो उन्होंने फैंसरा लिया कि मैं जब तक मूगल स्याना को खदेड़े हूंगा नहीं तब तक मैं जंगलों मे सब्सक्राइब के बाद यहां तक आये थे खोड़ा ठीक है और यहां पर आके उनके घोड़े ने आखरी सांस लेती है मतलब यहां आके ऐसा लगता है कि सच में हमारा इथियास बहुत लिए पावरफुल लगा है तो अभी आगी की तरफ जा रहा हूं पर मुझे बुरा ब बहुत बुरी बात है चलो अब आगे जी की तरफ जा रहे हम तो आप देख सकते हो कि मैं हल्दी घाटी के पास आ गया हूं और हल्दी घाटी इसलिए इसको कहा जाता है कि जो मिट्टी है हल्दी मतलब कि जैसे हल्दिया कलर होता है तो यह बहुत ही इस्टोरिकल जगा है और हमें बहुत जादा प्राउड होता है कि हम इंडियान है और महाराना प्रताप ने मुगलों को ऐसा सबक सिखाय कि उन्होंने जीते जी उनको कुछ नहीं भी गाड़ पए और आप देख सकते हो कि यह जो मिट्टी है येलो रंग के और इसको सीरी पर लगाना चाहिए क् हमारी जो इंडियन है पर चलता है कि हमारे इंडियन शूरुवीर कितने ज़्यादा पाउरफुल थे मुगल्स उस टेम हिंदुस्तान पर टैक करने से पहले बार बार सोचते से पर कहते हैं घर तोड़ने वाले भी अपने होते हैं कुछ अपने लोगों की जासे हिंदुस् जुरू होती है उस्टेम मुगलों का जो सेनापती था बेलोल खान था ठीक है तो अकबर ने उसको भेजा था क्यूंकि महारानाय परताब को पगड़ के लेकर आए और जो मान सिंग था उसको पता था कि ऐसे तो पकड़े जाएंगे नहीं महारान परताब तो हब हब में च बेलोल भाग महाराना आ गया तो किता हलके में उसने लिया और महारान परताब ने एक ही जटके में उसके सिर और घोड़े को अलग कर दिया और यह देखके मान सिंग महां से भागा तो पिजब दूसरी बार यूद शिड़ता है तो उस टेम जब यूद होता था तो हाथी कि आगे न सुझ आगे तलवार लगा दे हैं तलवार इसे लिए लगाते था कि हाथी तो मारेगा मारेगा तलवार से जो छोटी मोटी की जा रही वह ऐसी कट जाएगी तो यह लगा करते है और महारान परताब अपने घोड़े के आगे एक नकली सूर लगाते थे इससे क्य ृफ लेवा यृधू स्ट आउजा तो ये था है फिर महाराना परताब और माण सिंक्ता हुआ युद्ध यूद्ध नहीं ए था कि आए मारने के लिए उन्होता है अपना वो जैवलिंग जैसा तो वो मारा जो वो था लग गया मान सिंग के कवच के अंदर घुस गया मौहराना परताब को लगा कि मान सिंग का तो हो गया काम तो वो छोड़ के चले गए पर इसमें ये नुक्सान हुआ जब घोड़ा चड़ा हाथी के सूंड के अपर तो सूंड के आगे लगी तलवार तो तलवार से जो घोड़े का नीचला पैर कट गया पिछला ठीक है और वहां से एक अखवा फैली कि अकबर भी अपनी सैना लेकर आ रहा है जो मुगलों की धजियां उड़ी थी कि उनके अंदर एकदम हिम्मत आ गई हिम्मत आ गई जाने जो तो तो मुगलों के अंदर एकदम हिम्मत आ गई तो उन्होंने अटाइक कर दिया ठीकर तो महाराना परताब को चारो तरफ से घेर लिया और फिर महाराना परताब को यहां से छोड़ के जाना पड़ा उस तरब जहां से में आपको दिखाया थे कि कहां से घोड़े ने छलांग मारी तो जब लड़ाई शुरू हुई जो महाराना परताब के सैनिक थे उन्होंने बोला कि महाराना परताब मुगलों की सैना 80,000 है महाराना परताब कह रहे है कोई बात नहीं तो उनके सैना पती ने तुम्हारा बोला कि महाराना परताब मुगलों की सैना 80,000 है और हम है 20,000 तो महाराना परताब ने बोला हम लोग 20,000 और मैं एक लाख मतलब कि देखे रोग कॉंफटेंस लेवल इतना था उनका तो एक और अफवा फैली क्यारे अकबर के आगे महाराना परताब जुक रहें तो बीका नेर के जो कभी थे वो राजय थे उन्होंने लैटर लिखा कि कुत्तों की तरह रहेगा और यह लैटर सुनकर महाराना परताब को बहुत ज्यादा गुस्सा आ गया तो उनको इतना गुस्सा आया कि महाराना परताब को जब उनकी मतलब की स्वरकवास हुआ तब तक उनको मुगल लोग अपने कबजे में नहीं लेकर आ पाए पकड़ी पाए उनको और अकबन ने अपना पूरा जोर लगा दिया था इस जगा को अपने हाथ में कबजे में करने के लिए क्योंकि जो मेवार था वो आर्थिक द्रिश्ची से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेस रखता था क्योंकि बुजरास से यह भी राष्टा यता है ठीक है और बहार जैसे कि अपना अफगान की तरभी यह बहुत इंपॉर्टेन्ट जगा थी तो अकबने पूरी जिन्दकी जोर लगाया पर वो कुछ कर नहीं पाया कि यह जो आप गुफा देख रहे हो यहां पर महराना परताब अपनी गुप्त मीटिंग्स किया करते हैं अब जा रहे हैं गुफा के अंदर अब यहां पर शायद कोई मंदिर है मंदिर यहां पर माता का मंदिर है माता जी को अपना नमस्कार अरके और यहां अनुमान जी के भी मूरत है और यहां गनेश जी की मूरतिया दे सकते हो और कहते हैं कि महाराना परताब एक दिन में बारा वार जगापनी बदला करते थे और वहां पर भी मंदिर आप दे सकते हो कि अधिक सिविलिंग भी है तो आप दे सकते हैं कि उस तरह महाराना परताब जी की गुफा है और साथ में बिल्कुल सामने की तरह शर्बत की वह है विश्परसिद यह में अंकल थोड़ा बताएंगे बताना यह में गार्डेंग में लेके जलता हैं अभी हम गार्डेंग बटन में जा रहे हैं और गुलकन मुह में चाले कबजी असीडिटी उसके लिए अच्छा था है पर्फिम का काम बहुत हम बढ़ा करते हैं और यह चेति गुलाब जो है वह वह बारोमा से चेति गुलाब है तो आईए इसमें हम लोग जैसे मार्च मेने के अंदर भूल इसके आगल नि got गुलाब जलने अब में बहुत देखा तो आगा गुलाब जल मिल पर अब हमको फेलीस के लिए दरब से घरम बाली सुर्पन्हायर स्थांप झायर इसने तंदर अचसरे आते साधे करेंश मों इसके लिए जाते है नहीं me ये कामें आता है उंहे है जो चेतरी गुलाब का सर्वत इसमें दो डखन सर्वत डालना अब न है आप इसमें ठंड़ा पानी थोड़ा सब्सवात का सुए जाता है घू जाiser wa बल्टी कर लो यह आप जो देख रहे हैं एक मेडिकल में या मार्केट में आप जाते हैं ठंडा बोलते हैं यह ठंडे से एक तो नेच्रल चीज़े पीते तो थोड़ा अच्छा लगता है यह आप टेस्ट करिए रोज सर्वत जमान आगये चाई बनाने की जुरूद नहीं यह सर्वत पिलाओं तो और अच्छा लेगा पूंपर लेटा पास में बिल्कुल अच्छा टेस्ट है और मीठा एक दम सही है ज्यादा भी नहीं मीठा और मिश्री यूज करते हैं और इसमें मिश्री यूज करते हैं और के अग्चा टेस है यह रेक्र्षी के बाद में सर्वति यह इसे क्या होता है अपनी पाचन किर्या में बहुत अच्छा डाब लाइक होता यह यह पेचर्ट में गबजी एसमि on बहुत फाइदा मांदे इसी तरह से इसको पल्टी कर लो तो आपका सर्वत बन जाएगा मिश्री वाला तो आपको मार्केट से ठंडा पिने की जरूत नहीं है तो अभी हम यह सौंफ बाला है हाजी सौंफ का ट्राई करने लगे हैं ति बिल्कुल नेचरल टेस्ट आ रहा है अच्छा टेस्ट है और मिश्री यूज़ करते हैं इसके पान आपका पान का इसी तरह से में ठंडक के लिए बहुत अच्छा होता है और तरीका हो यह एक ग्लास के अंदर डो ठकन डालना है बल्टी कर देना है अब यह पान का बना यह पान का सरवत है पान भी पान की खेती यानी होती है पान मार्केट से लाते हैं और बनाने का तरीका यह सही है जो घुलाब का सरवत बनता वेसा अब हम पान ट्राइब गलिया और आपको नंबर में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा आप सिधा कॉंटेक्ट भी कर सकते हैं और यह जो चीजे अपने जो परताब गुपा जा मार्ना परताब बैटके जुद्ध करते थे तो जुद्ध का प्लानिंग बता देते उसी की सामने हमारा मेरा चेत् से मेरा कौद का कारोबार वहीड मारा चे ममीद है आपने जो 29 से मारा कारोबार चल रहा है डीचट लूशनाइकश शायं 19VP9 और कॉलेटी में हम लोग व्यूशनाइकश देते हैं कोड्राकों कर्याइकین को विट प्र भींशनाइक जायं करण James Passand समय यह जो सपनानाइकश शाज सृतर व्यूसना लोसक्रास साज समझाब फोड वम अरे चृबरला काम हैं और हम लोग कोलेटी के बिना कुछ बात भी नहीं करते हैं, कोलेटी की गहरेंटी देते हैं. तो देखिए हमारा 1959, विरा चत्री रोज प्रोग्रेक्शन, हल्दी घाटी और बार्ष्या भाग.